Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि और आज के video में शेयर करने वाली हूं पूरा एक दिन का डाइट प्लान जो कि इंस्पायर्ड है मेरे लास्ट video के चैलेंज से। चैलेंज का नाम था कलरफुल प्लेट चैलेंज। क्या करना है, क्या बेनिफिट्स है, वो सब मैंने आपको अपने लास्ट video में बताया है। बाय the way, जिन लोगों को नहीं पता है तो मैं एक सीरीज़ कर रही हूँ, फिट रहो हिट रहो फॉर बिजी मॉम्स। तो कुछ ईजी हैबिट्स हैं जो कि आपकी WeightLossJourney को स्टार्ट करने में, बूस्ट करने में, मेंटेन करने में हेल्प करेंगे। तो उसी के ऊपर मेरे ये सारे कमिंग वीडियोस जो हैं वो आएंगे। आठ दस टिप्स मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो अभी दो तीन वीडियोस जा चुके हैं, इनकेस अगर आपने मिस कर दिया है तो जल्दी से लिंक मैं आपको पिन कमेंट में दे दूँगी प्लेलिस्ट का, आप ज़रूर से देखना। कुछ रेसिपीज़, कुछ टिप्स WeightLoss से रिलेटेड या हेल्थ से रिलेटेड आपको मिल जाएंगे। तो आरव को स्कूल ड्रॉप करके आ गई हूँ और अब मैंने अपनी मील की स्टार्ट कर दी है। तो सबसे पहला मील मैंने फ्रूट लिया है, तो यहाँ पर ऑरेंज और ग्रेप्स मैंने सर्व किए थे। तो यश भी उठ गया था तो मैं बीच बीच में उसको भी थोड़ा खिला दे रही थी। तो थोड़ा फ्रूट खा लेने से इंस्टेंट एनर्जी हो जाती है, थोड़ा पेट भी भरा भरा रहता है। और उसके बाद अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ ब्रेकफास्ट बनाने। तो जैसे कि हमारा चैलेंज का नाम है कलरफुल प्लेट चैलेंज, तो हमारी प्लेट में बहुत सारे colours, as many colours as possible हम ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ चना दाल और पनीर सा, पनीर का डोसा। तो ये प्रोटीन रिच रेसिपी है, आप इसे ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर कभी भी खा सकते हो। काफ़ी टेस्टी होता है, आसानी से बन जाता है और बहुत ही अच्छा आपको न्यूट्रिशन दे देता है। प्रोटीन, कार्ब्स, एवरीथिंग सब आपको मिल जाता है। तो ब्रेकफास्ट, डिनर सभी में आप इसे बना सकते हो। तो यहाँ पर ये मैंने स्प्रेड कर दिया है और उसके बाद इसके अंदर मैं पनीर की स्टफिंग जो करने वाली हूँ उसमें मैंने खूब सारी वेजीज भी ऐड की है, लाइक टमाटर है, प्याज है, कैप्सिकम, धनिया पत्ती, पुदीना पत्ता, ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली हुई हैं। तो आप देख सकते हो कि कलर कॉम्बिनेशन कितना ज़्यादा अपीलिंग लग रहा है और जितने ही कलर्स हमने ऐड किए हैं तो उतने ही इसमें न्यूट्रिशन भी अपने आप ही ऐड हो गए हैं। और घर में सबको इतने ज़्यादा पसंद आई कि इसकी कितनी ज़्यादा डिमांड हो रही है कि अभी मुझे ये जल्दी से फिर बनाना पड़ेगा। तो मैंने चना दाल से दो तीन अलग-अलग रेसिपीज़ शेयर की हैं जिनको बनाना भी आसान है और बच्चों और बड़ों सबको बहुत पसंद आने वाली है। वो रेसिपीज़ मैं आपसे अपने अपकमिंग video में शेयर करने वाली हूँ क्योंकि हमारा जो नेक्स्ट चैलेंज है वो उसी से रिलेटेड है, तो उसमें वो रेसिपीज़ काम आएंगी और तब मैं आपको डिटेल video जो है वो शेयर करूँगी। आज के video में मैं दूसरी रेसिपीज़ आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, इसलिए आज का video एंड तक देखे रहना। और अगर आने वाले वीडियोस देखना चाहते हो टाइमली तो जल्दी से चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर लो। तो ये देखिए कितना सुंदर टेस्टी जो हमारा चना दाल डोसा है वो रेडी हो गया है। और मैं अपना ब्रेकफास्ट जो है वो अराउंड नौ बजे, पंद्रह पंद्रह मिनट आगे पीछे हो जाता है, तो उस नौ बजे के आसपास अपना ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ।
उसके बाद ये ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे का टाइम हो रहा है तो ये स्वीट पटेटो मैंने उबाले थे, ये बहुत टेस्टी लगते हैं और बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट डेंस है और आप देख सकते हो कि इसमें भी एक बहुत ही अच्छा सा कलर है। तो सुबह मैंने एक ऑरेंज कलर का फ्रूट खाया था, उसके बाद ये मैंने पिंक या पर्पल कलर का मैंने स्वीट पटेटो खा लिया है। ये बहुत आप आसानी से बना सकते हो, बट बहुत ज़्यादा फुलफिलिंग होता है, इसमें बहुत सारा फाइबर आपको मिल जाता है इसलिए। तो इसको बॉईल करके इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करो और इसे फटाफट से खा लो। उसके बाद आपको लंबे टाइम तक भूख नहीं लगती है। तो ये अराउंड पौने दो बजे का टाइम हो रहा होगा, तो फिर मैं यहाँ पर लंच कर रही हूँ। लंच आप देख सकते हो अगेन कितनी कलरफुल प्लेट है मेरी। इसमें है दो गेहूं की रोटियाँ, दही और तोरी की सब्ज़ी है और गाजर मिर्च मूली का मैंने घर पे अचार बनाया था वो है और सैलड है। तो इस तरीके से आप देख रहे हो कितना सुंदर कलरफुल थाली हो गई थी मेरी। उसके बाद चार बजे और छः बजे के करीब मैंने दो बार ये जो डिटॉक्स वाटर आप देख रहे हो ये पिया था। ये बहुत रिफ्रेशिंग भी था और इससे इवनिंग की जो स्नैकिंग का काम था वो भी इसी से हो गया था, क्योंकि काफ़ी कुछ ऑलरेडी मैंने खा लिया था। और ये अगर इस डिटॉक्स वाटर की रेसिपी अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने अपने लास्ट video में शेयर की थी, जो हमारा हाइड्रेशन किक स्टार्ट चैलेंज मैंने बताया था उसके अंदर मैंने डिटॉक्स वाटर की दो रेसिपीज़ शेयर की थी। तो आप इसको ज़रूर से देखिए और ज़रूर से बनाइए, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और इसे welcome drink के तौर पे अगर आप सर्व करोगे ना तो बहुत ज़्यादा आपकी वाहवाही भी होने वाली है डेफिनेटली। तो ज़रूर से इसको ट्राई करना। ये मैंने अपने हस्बैंड के welcome drink के लिए ही सर्व किया था इवनिंग में छः बजे के करीब। उसके बाद मैं फटाफट से अपना डिनर प्रिपेयर कर लेती हूँ। डिनर मैं जल्दी ही कोशिश करती हूँ कि प्रिपेयर कर लूँ सो that कि टाइमली डिनर हो पाए। तो हम लोग जनरली आठ बजे तक अपना डिनर कर लेते हैं, कभी कभार लेट भी हो जाता है बट इन जनरल हम लोग आठ बजे तक अपना डिनर कर लेते हैं। तो आज डिनर में कलरफुल कलरफुल प्लेट जो मैं लगानी है तो उसके टारगेट के हिसाब से मैंने गाजर, कैप्सिकम और आलू की सब्ज़ी बनाई है। कैप्सिकम मेरे पास थोड़ा सा ही था, जो भी था वो मैंने डाल दिया है। और एक तरफ मैंने मूंग और मस, आ, मसूर और तुअर की दाल जो है वो मैंने चढ़ा दी है। और उसके बाद यहाँ मेरी सब्ज़ी एक तरफ बन गई थी, इसमें डालना है खूब सारा धनिया। अभी धनिया बहुत ही अच्छा आ रहा है हमारे यहाँ तो, तो वो मैंने इसमें चॉप करके डाल दिया। तो आप देखो कि कलर्स कितने सारे इसमें ऐड हो गए हैं। कलर ऐड करने से न्यूट्रिएंट तो ऐड होते हैं बट आपकी जो भूख है ना वो भी काफ़ी अच्छे से, एपेटाइट जो है ना वो भी काफ़ी अच्छे से कंट्रोल होती है। प्रॉपरली भूख लगती है, आप आराम से खाना खाते हो, खाने को एंजॉय करते हो, तो खाना जो है ना वो अच्छे से एब्जॉर्ब भी होता है। हार्मोनल चेंजेस होते हैं अंदर, उस हिसाब से मैं बोल रही हूँ, एंजाइम्स एंड एवरीथिंग जो भी होता है। तो आज के डिनर में सब्ज़ी और दाल तो मेरी बन गई है, रोटी मैं बनाने वाली हूँ बाजरे की। तो मेरे पास अलका जी का बार बार कमेंट काफ़ी लंबे टाइम से आ रहा है कि मैं ज्वार की रोटी या बाजरे की रोटी कैसे बनाती हूँ, मुझे रेसिपी बताइए। तो मैं अभी तक तो शूट नहीं कर पा रही थी, बट आज जब मैं बाजरे की रोटी बना रही थी तो मुझे उनकी याद आ गई और मैंने वो रेसिपी शूट करी है। तो आप लोगों के साथ में बहुत ही ईजी मेथड में शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप ज्वार, बाजरा, रागी या जो भी मिलेट की रोटी आप बनाना चाहते हो आसानी से बना सकते हो, कोई हैजल नहीं होगा और सबको पसंद भी आएगी। और टिफ़िन वगैरह में रखना चाहो तो उसके लिए भी एकदम अच्छी रहती है। तो ये देखिए मेरी दाल जो है वो बन गई थी, उसका प्रेशर रिलीज़ हो गया था। उसके बाद मैंने इसमें आ, डाला था टमाटर और गार्लिक मैंने इसमें तड़के में ही डाल, तड़के में नहीं मतलब ऐसे उबाल लिया था। अब इसके ऊपर से मैं हींग जीरे का तड़का दे दूँगी। तो यहाँ पर देखिए रोटी बनाते पहले रोटी की रेसिपी आप ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना, बढ़िया एकदम रोटी बनेगी आपकी। तो सेम कप या कटोरी आप ले लो तो ये एक कटोरी में पाँच से छः रोटी बन जाती है। तो एक कटोरी मैंने ये आटा लिया है बाजरे का और उसमें सेम एकदम बूंद बूंद करके भी समझ लो कि एकदम बराबर से पानी होना चाहिए। तो वो मैंने एक पैन में डाल दिया है और इसको अच्छे से एक बॉयल आने देना है। एक दो बॉयल भी आने, एटलीस्ट एक बॉयल आ जाए और अगर थोड़ा मतलब पानी बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। तो इतना पानी गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें आटा डालेंगे। मैंने यूज़ किया सिलिकन स्पैचुला, आप स्टील के चम्मच से भी कर सकते हो, बट अगर आपके पास ये इस टाइप का स्पैचुला है तो आप इसकी मदद से करना है तो थोड़ा आसानी से अच्छे से हो जाता है। तो बस इसको फटाफट से आपको चलाते जाना है। आँच एकदम मैंने धीमी कर दी है और गैस ऑन ही रखनी है, बंद नहीं करनी है। पहले पूरा अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। जैसे ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा आटा, आपको देखिएगा कि हाँ सब कुछ आपस में मिक्स हो गया है। स्टिकी स्टिकी लगेगा डेफिनेटली, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ सेट हो जाएगा थोड़ी देर में। उसके बाद जब सब कुछ अच्छे से पानी वगैरह सब मिक्स हो गया, फिर मैंने गैस से इसको उतारा है और इस तरीके से चला चला के अच्छे से इसको मतलब जैसे बाइंड करते हैं ना कि सारा जो आटे का कड़ है, एक एक पार्टिकल है, उसमें पानी जो है वो अच्छे से चला जाए। फिर जब आपको लगे कि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है, तब फिर आप इसे ढक करके रख दीजिए एटलीस्ट दस पंद्रह मिनट के लिए। तब तक ये थोड़ा ठंडा भी हो जाएगा, आप इसे टच कर पाएंगे। अभी आप इसमें हाथ लगाएंगे तो आपका हाथ जल जाएगा, इसलिए छूना मत। इसे ढक करके रख दीजिए। आप देखेंगे जैसे जैसे ठंडा होगा ना तो आपस में आप देख रहे हो कि बाइंड होना शुरू हो गया है। मैंने यहाँ पर ना तो नमक डाला है, ना ही घी डाला, ना ही कुछ डाला है। ऐसे भी आप इसे बना सकते हो अगर आप रेगुलर खा रहे हो, और आप वंस इन अ वाइल खा रहे हो तो इसमें थोड़ा सा नमक, अजवाइन, थोड़ा सा घी, तेल, ये सब डाल के इसको थोड़ा और टेस्टी भी बना सकते हो। बट रेगुलर बेसिस पे इतना सब कुछ खाना ज़रूरी नहीं है, सही नहीं है इसलिए। और अगर आप वेट लॉस वगैरह कर रहे हो तो भी बहुत ज़्यादा घी, मतलब मैं घी ऊपर से लगाने ही वाली हूँ इसलिए। तो मैंने प्लेन बनाया और ये आसानी से बन जाता है, कोई और चीज़ों की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। तो ये देखिए आटा जो है ना वो अच्छे से आ, सेट हो गया है। आप अपने हाथ में थोड़ा सा घी लगाकर इसको बाइंड कर ले। थोड़ा बहुत ये बर्तन पे जो चिपका हुआ है ना वो एकदम क्लीन नहीं होगा, तो उसकी टेंशन मत लीजिए, थोड़ा सा वो रहता ही ऐसा। तो ये जो घी आप देख रहे हो ये मैंने अमेज़ोन से लिया था, देसी काऊ, गिर काऊ का ये घी है, एकदम बहुत ही बढ़िया इसकी खुशबू आती है। और मैं इसे कुकिंग के लिए यूज़ नहीं करती हूँ, ये सिर्फ मैं ऊपर से ड्रिजल करने के लिए ही हमेशा यूज़ करती हूँ। तो ये घी बहुत अच्छा है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है बट क्वालिटी वाइज बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ये आटा आप देख सकते हो कि एकदम रेडी हो गया है बनने के लिए। जैसे हमारा गेहूं का आटा हम लगाते हैं, बस ये उसी तरीके का एकदम रेडी हो गया है। अब इसे आप सिंपल उसी तरीके से रोटियां बना लीजिए जैसे आप बनाते हैं गेहूं की वैसे ही। इवन मैंने तो इसमें स्टफ़ करके मूली के पराठे भी बनाए हैं। तो आई I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि इसको मैनेज करना काफ़ी ईजी है, टफ बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं आप इसे स्टफिंग पराठे भी बना सकते हो अगर आपको मन करता है तो, लेकिन बहुत ही आसानी से बन जाता है इस मेथड से। तो आप ज़रूर से ट्राई करना। जो मैंने इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताई है ना, उसको आप दो तीन बार अच्छे से सुन लेना और गलती नहीं करना, नहीं तो फिर कुछ गड़बड़ होगी तो फिर आपका वो प्रॉब्लम हो जाएगा, पूरा मैस हो जाएगा। तो अब आटा मैंने रख दिया है सेट करके, थोड़ी देर और वो होगा, तब तक मैं यहाँ पर दाल का तड़का तैयार कर ले रही हूँ। तो ये वही वाला घी है। एक्चुअली मेरे घर में जो है घी ख़त्म हो गया क्योंकि मैं अभी वेडिंग वगैरह में गई थी तो घर में मैंने घी नहीं निकाला था, इस वजह से ये आ, मुझे ये वाला घी यूज़ करना पड़ रहा है। तो इसके अंदर मैंने थोड़ा सा जीरा डाला है, थोड़ा सा हींग डालूँगी। कड़ी पत्ता था मेरे घर में फ्रेश, तो मैंने वो भी तोड़ के इसमें डाल दिया है और दाल मेरी बनकर रेडी हो गई। तो बहुत ही आसानी से दाल बन गई है, बट बहुत टेस्टी है और ये हमारी थाली को बहुत ही सुंदर सा एक कलर एंड न्यूट्रिशन दोनों ही प्रोवाइड करेगी। तो ये थोड़ी सी लाल मिर्ची डाली और हमारी दाल में डाल देंगे। और ये जो साउंड होता है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ये यहाँ पर हमारी दाल रेडी हो गई है। दाल आप देख सकते हो उसकी कंसिस्टेंसी कितनी अच्छी आई है। और ऐसे फ्रेश खाना गरम गरम से बनता है ना, तो दाल रोटी सब्ज़ी खाने का एक अलग ही मज़ा आता है, एक अलग ही टेस्ट आता है। तो अब चलिए फटाफट से हम लोग अपनी रोटी बना लेते हैं। अच्छा, एक चीज़ और मैं मेंशन करना चाहूँगी कि कई लोगों को मैंने देखा है कि आटा ये जो ज्वार बाजरे या मिलेट्स का जो है ना थोड़ा चिपकता है, इसलिए वो लोग जो नॉन स्टिक बर्तन है या मार्बल वाले जो कुकवेयर्स हैं उनके अंदर वो आटा लगाते हैं ताकि चिपके नहीं। मैं आपको हाईली हाईली रिक्वेस्ट करूँगी एज अ फ्रेंड कि आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। नॉन स्टिक बर्तन बिल्कुल भी ज़्यादा अच्छे नहीं है फॉर रेगुलर पर्पज़, तो बिल्कुल भी नहीं। वंस इन अ वाइल कभी कभी क्या होता है गेस्ट वगैरह आ रहे हैं और हमें कुछ ऐसी चीज़ बनानी है जो स्टिक कर सकती है, तो रिस्क ना लेते हुए आप वो यूज़ कर सकते हो। फॉर वो भी विथ केयर, आपको सिलिकॉन स्पैचुला या वुडन स्पैचुला वगैरह यूज़ करके ही करना चाहिए। बट फॉर डेली यूज़ बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, बिल्कुल भी सही नहीं है। तो आप प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करने से आ, आपको खुद ही लगेगा कि आपको सब कुछ आ गया है। बिल्कुल भी नहीं है लोहे के तवे पे या लोहे के किसी भी बर्तन में कोई चीज़ बिल्कुल नहीं चिपकती है। ये मैंने खुद प्रैक्टिस करके आज मैं बना लेती हूँ टचवुड सारी चीज़ें। और मेरे पास फ़िलहाल एक भी नॉन स्टिक बर्तन नहीं है, जो भी ख़राब हो गया मैंने नया ख़रीदा नहीं है। नए मैंने सारे ही आयरन और स्टील के कुकवेयर्स ख़रीदे हैं, मैंने आप लोगों के साथ हॉल भी शेयर किया था। तो आपको भी मैं यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि आप बिल्कुल भी नॉन स्टिक बर्तन ना लें। एमरजेंसी के लिए कभी कभार यूज़ करने के लिए कोई रख लीजिए, but not for daily use. Anyways, चलिए रोटी देखिए कितने अच्छे से मैंने बेल ली है। थोड़ा सा जब आप इसे बनाते हैं ना, एक एक लोई जो आप बनाते हो, तो उस टाइम आप थोड़ा सा इसको एक दो बार इस तरीके से मैश कर लीजिए, मसल लीजिए, उसके बाद फिर इसे चिकना करके स्मूथ करके देन फिर रोटी बनाइए। बहुत ही आसानी से रोटी बन जाती है। इवन ये रोटी अभी आप देखना फूल भी जाएगी, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इस तरीके से दबाएंगे और ये रोटी देखिए फूल करके तैयार है, एकदम सॉफ्ट बढ़िया बनी है। अगर आप you know टिफ़िन वगैरह पैक कर रहे हो या कहीं लंबे टाइम के लिए आपको रखना है तो थोड़ा सा जब आप आटा लगाते हो ना तो उस टाइम ही थोड़ा घी इसमें डाल दो, थोड़ा और सॉफ्ट रहेगी। बाकी ऐसे भी खाने में ये बहुत अच्छी रहती है, सॉफ्ट रहती है, कुछ इसमें बिगड़ता नहीं है। और ये रोटी लगती भी बहुत टेस्टी है। तो इस तरीके से मैं देखिए तवे पे ही फुला ले रही हूँ, उसे काफ़ी अच्छे से फूल जा रही है। आप चाहो तो डायरेक्ट गैस फ्लेम पे भी बना सकते हो, मेरा जैसा जब मन करता है वैसा कर लेती हूँ। बच्चों को मैं जनरली इसी तरीके से देती हूँ। और हाँ, ये रोटी जलनी नहीं चाहिए, वरना ना इसका टेस्ट थोड़ा कड़वा हो जाता है। तो गैस पे सेकते भी हो ना अगर डायरेक्ट फ्लेम पे, तो थोड़ा केयरफुल करना है कि ये जले नहीं, हल्का हल्का सा सिके, तो वो चीज़ का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। जल्दी जल जाता है मिलेट का जो आटा होता है ना, वो थोड़ा जल्दी जल जाता है, तो थोड़ा केयरफुली आपको बनाना है, बट बन जाता है, बिल्कुल भी टाइम टेकिंग नहीं है। आप आराम से प्रैक्टिकली अपनी डेली लाइफ में इसे बना सकते हो। कई बार ऐसा मिथ होता है ना कि ये रोटियों को मैनेज करना डिफ़िकल्ट है तो बन नहीं पाएगा, रोज़ में तो नहीं हो पाएगा, ऐसा कई लोगों का है। पहले मुझे भी ऐसा मिथ लगता था, बट अब जब मैं इसे डेली बनाती हूँ तो मुझे लगता है बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट होता है, आराम से बन जाता है। बस यही है कि इसमें यह है कि एडवांस में आप आटा लगा के नहीं रख सकते हो, जितना आटा आपको बनाना है एक बार में उतना आटा आप लगा लो। ऐसा नहीं है कि सुबह लगा दिया तो शाम को भी आप यूज़ कर लोगे, वैसा नहीं है, बस इतना ही है। बाकी इंस्टेंट आटा आप जब तक बाकी की तैयारी करते हो तब तक आटा लगा के रख दो, रेस्ट हो जाएगा, पंद्रह बीस मिनट में आटा लग के रेडी हो जाएगा। आराम से आप इसे बनाइए, खाइए और इसके हेल्थ बेनिफिट्स को एंजॉय कीजिए। तो चलिए अपनी डिनर थाली सजा ली है मैंने, बताइए कैसी लग रही है। और इसमें कलर प्लेट चैलेंज जो हमारा था वो चैलेंज पूरा फुलफिल हो रहा है। येलो है, ऑरेंज है, रेड है, वाइट है और गुड़ का येलोइश कलर है और जो हमारा बाजरे की रोटी है उसका एक अपना कलर है। तो कितने सारे कलर्स आपको मेरी एक प्लेट में दिख रहे हैं। और जब मैंने ये प्लेट लगाई थी तो प्लेट लगाते ही आरव ने देखा और उसने बोला वाह कितनी सुंदर प्लेट है।
क्या सेटिंग है यार? बहुत अच्छी सेटिंग है। देखिए मैं मूली मत देना मैं मूली नहीं खाऊँगा। क्या? क्या?
तो ये सारे बेनिफिट आपको होते हैं एक हेल्दी lifestyle इसे बोलते हैं। बहुत ही सिंपल सा खाना है, बट जब आप इसे गरम गरम फ्रेश फ्रेश खाना खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलेगा और आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करोगे। तो कैसा लगा आज का video जिसमें मैंने आपको different different meal ideas share किए कि किस तरीके से आप अपनी प्लेट को कलरफुल प्लेट में कन्वर्ट कर सकते हो और बहुत सारा न्यूट्रिशन अपनी लाइफ में ऐड कर सकते हो। तो अब देर किस बात की है, जल्दी से अगर आपने अभी तक कलरफुल प्लेट चैलेंज नहीं लिया है तो जल्दी से चैलेंज को लीजिए और अपनी हर एक दिन की एक कोई भी मील को एटलीस्ट कलरफुल प्लेट में कन्वर्ट कीजिए, जैसे मैंने आपको आइडियाज़ दिए हैं इनसे इंस्पायर होके। और मुझे फ़ोटोज़ वगैरह शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हो या फिर अगर आपका इंस्टाग्राम पर पब्लिक पेज है तो आप मुझे टैग भी कर सकते हो। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, क्योंकि बहुत सारी interesting videos, recipes and fitness tips मैं लेकर के आने वाली हूँ आप लोगों के लिए। और आज का video अगर आपने एंजॉय किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर से बताना। और मैं मिलूंगी आपसे एक नए video में, तब तक के लिए bye, take care and yes, fit रहो और हिट रहो।